एस्पायर कर अपने जज्बे को तू फायर कर, एस्पायर कर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear aspirants, welcome to Aspire online classes. मैं आपका कंप्यूटर का लेक्चरर मोहम्मद अरशद कैफ़ी। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर्स के अंदर पॉइंटिंग डिवाइसेस के बारे में पढ़ा था। होप सो आप लोगों ने उसको अच्छी तरह रिवाइज़ किया होगा। आज का हमारा जो टॉपिक है, मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर आपको थोड़ा सा हिंट दिया था कि हम कुछ डायरेक्ट इनपुट और इनडायरेक्ट इनपुट डिवाइसेस के बारे में इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो सारा का सारा सोर्स डाटा एंट्री या डायरेक्ट इनपुट डिवाइसेस के अंदर है। सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस होती क्या हैं और इनको डायरेक्ट इनपुट डिवाइसेस क्यों कहते हैं? Source data entry devices basically वो तमाम डिवाइसेस हैं जो कि आपके डाटा को और आपके इंस्ट्रक्शंस को मशीन रीडेबल फॉर्मेट्स के अंदर ऑटोमेटिकली कन्वर्ट करते हैं और आपको इसके अंदर कोई भी कीबोर्ड और माउस की ज़रूरत नहीं होती अपने डाटा को कंप्यूटर के अंदर ट्रांसफ़र करने के लिए। मतलब आपको कुछ टाइप करना है तो आपको टाइप नहीं करना, आपने जस्ट उस डिवाइस को उस डाटा के सामने करना है, वो ऑटोमेटिकली उस डाटा को वहाँ से कैप्चर करेगा और उस फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट करेगा जिसको कंप्यूटर ईजीली अंडरस्टैंड करता है। आपको कोई भी इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है, किसी भी डिवाइस के बारे में आ जाता है, तो दो स्पेसिफिक या टू पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट्स हैं वो आप लोगों ने याद रखनी है। एक तो आपको उसका एब्रीवेशन आना चाहिए। आपसे let's suppose bar code reader पूछा जाता है तो आपको बार कोड रीडर जो है वो, या ओ सी आर पूछा जाता है तो आपको ओ सी आर का, या एम आई सी आर तो एम आई सी आर का, जो भी डिवाइस पूछी जाती है उस उसका आपको एब्रीवेशन आना चाहिए। Let's suppose optical character reader या ऑप्टिकल करेक्टर रिकग्निशंस भी कहते हैं इसको, आपको इसका एक तो एब्रीवेशन आ गया। दूसरा, अब हमेशा ये लाइन उसके अंदर ऐड करेंगे, this device read the informations from the pattern, from analog patterns, convert it into digital and send it to the computer for further processing. तो ये जो लाइंस हैं ये तमाम की तमाम जो सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस हैं उनके अंदर आप पुट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम पॉइंटिंग डिवाइसेस के बारे में बताया था, जैसे पॉइंटिंग डिवाइसेस का, सारी पॉइंटिंग डिवाइसेस का काम वही है जो मैंने आपको बताया था कि पॉइंटर की पोजीशंस को कंट्रोल करना है, बस उनके अंदर क्योंकि वैरायटी है, वेरिएशंस हैं छोटी छोटी, तो उस वजह से मल्टीपल डिवाइसेस हैं। इसी तरह ये सारी डिवाइसेस जो हैं इनका क्योंकि काम इन सब का सेम ही है, लेकिन क्योंकि ये डिफरेंट किस्म के ऑब्जेक्ट्स और डिफरेंट किस्म के ऑब्जेक्टिव्स ऑब्जेक्ट्स को रीड करती हैं और डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं जिसके लिए इनको यूज़ किया जाता है, तो इसलिए ये वैरायटी में मौजूद हैं। डेफिनेशन इन सब की सेम ही होगी।
बस आपने थोड़ा सा उसको एलेबोरेट, आप हमेशा सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस के तीन पोर्शन बनाएंगे। पहले पोर्शन में आप उसका एब्रीवेशन लिखेंगे, सेकंड पोर्शन के अंदर आप बताएंगे कि ये जनाब डिजिट एनालॉग डाटा को रिसीव करती है और उसको कन्वर्ट करती है डिजिटल पैटर्न्स के अंदर और then send to the machine for further processing. और तीसरे पॉइंट पे आप उस डिवाइस की वर्किंग मैकेनिज्म को या वो डिवाइस का जो पैटर्न है, वो डिवाइस किस तरह बनी हुई है, किस मटेरियल से बनी हुई है, थोड़ा सा वो बता देंगे। तो और कोशिश करें अगर डायग्राम या कुछ स्केच उसका बना सकते हैं तो साथ वो भी बनाएं, तो आप इससे मैक्सिमम नंबर गेन कर सकते हैं। अगर बोर्ड प्रोस्पेक्टिव से देखा जाए तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड के अंदर, सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस, ये कोई सिक्स और सेवन डिफरेंट किस्म की डिवाइसेस हैं जिनके बारे में आपको पूरा लिखना पड़ेगा, वरना इसमें से पेपर में कुछ ना कुछ पोर्शन ज़रूर आता है, या तो ये सारा एज इट इज़ लॉन्ग आ जाता है या इसमें से आपसे कोई ना कोई शॉर्ट पूछा जाता है जो कि आपने बताना होता है। तो आपके सामने जो स्क्रीन है उस पर लिखा है जी हैं क्या जी सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस। ये वो डिवाइसेस हैं जो कि आपके कोड को मशीन रीडेबल फॉर्मेट्स के अंदर कन्वर्ट करती हैं और फीड करती हैं या सेंड करती हैं to the computers without using keyboard and mouse. और मल्टीपल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो as a source data entry devices use हो रही हैं उनमें से कुछ के नाम आपके सामने ही हैं, जैसे जी scanner source data entry device है, आपको जस्ट उस पर पेज रख के बटन प्रेस करना है, वो ऑटोमेटिकली पूरा स्केच स्कैन करता है। एम आई सी आर है, बारकोड रीडर है, इलेक्ट्रॉनिक चिप है, ओ सी आर है, ओ एम आर है, स्मार्ट कार्ड्स हैं, और ये इस तरह की कुछ जो आप लोगों ये सारी की सारी आपकी सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस हैं। हम इन कोशिश करते हैं इन सबको वन बाय वन देखते हैं और आपकी प्रॉब्लम जो है उनको डिस्कस करते हैं। हमारे पास जो दूसरा सबसे पहला जी जो सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस वो है बार कोड रीडर। ये जो कोड है इसको, ये जो स्ट्रिप लाइंस हैं इनको कहते हैं जी बार कोड। जो इन्फॉर्मेशन है वो इनके एरियाज़ में मौजूद होती है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। और आपने मार्केट के अंदर या आप किसी डिपार्टमेंटल स्टोर पे गए तो वहाँ से आपने कोई चीज़ परचेज़ की, तो नॉर्मली आजकल डिपार्टमेंटल स्टोर जो है वो बारकोड रीडर ही यूज़ करते हैं आपकी प्राइसेस और सारी चीज़ों, क्योंकि ये जो स्ट्रिप लाइंस हैं, ये जो ज़ेब्रा लाइंस हैं, इनके अंदर इस प्रोडक्ट्स की एक्सपायरी क्या है, इसका कलर क्या है, इसकी प्राइस क्या है और इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या था, उसके इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर स्टोर होती है। मैं एग्जांपल के तौर पे आपको दिखाऊं, ये फ़र्ज़ करें हमारे पास इरेजेबल बोर्ड मार्कर है जो हम नॉर्मली क्लासरूम्स के अंदर बोर्ड में यूज़ करते हैं, तो इसके अंदर भी अगर आप गौर करें तो ये कुछ हमारे पास स्ट्रिप लाइंस मौजूद हैं। जब जब भी आपने इसको परचेज़ करना है तो जस्ट बार कोड के सामने इसको किया जाएगा, बार कोड सारी इन्फॉर्मेशन खुद ब खुद, अब ये इसकी एक्सपायरी डेट क्या है, इसका कलर कौन सा है, ये रीफिलेबल है नहीं है, इरेजेबल है नहीं है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस बार कोड से मिल जाती है। तो ये नॉर्मली प्रोडक्ट्स को कंप्यूटराइज और क्योंकि जो इन्वेंट्री सिस्टम है उसमें इसका बहुत ज़्यादा रोल है, they they have particular role inventory system. आपने हंड्रेड मार्कर्स रैक्स में रखी हुई हैं, वहाँ से वन बाय वन सेल हो रही हैं, तो सिस्टम ऑटोमेटिकली वहाँ से वो डिवाइसेस को डिटेक्ट करता जाता है। माइनस हो रही होती हैं, जैसे जैसे डिवाइस सेल होती है वो वहाँ से सब्ट्रैक्ट होती रहती हैं और आपको एट the end ख़ुद से बताया जाता है जनाब ये आप आपके पास जो स्टॉक अभी रैक के अंदर मौजूद है वो इतना स्टॉक रह गया। तो बारकोड रीडर जो हैं ये ऑप्टिकल स्कैनर्स होते हैं जो आपके इन लाइंस को रीड करते हैं, जो कि किसी भी डिवाइस या किसी भी प्राइस टैग या किसी भी टैग जो किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर पर्टिकुलरली अटैच किया होता है, वहाँ से ये सारी इंफॉर्मेशन इसको इन स्ट्रिप स्ट्रिप लाइंस में सारी इंफॉर्मेशन वो बारकोड रीडर उसको रीड करता है और रीड करने के बाद उसको डी कोड करता है। डी कोड मतलब उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस सब की डेफिनेशन में ये लाइन ज़रूर आएगी, उस फॉर्मेट में चेंज करता है जो फॉर्मेट कंप्यूटर के लिए ईजीली अंडरस्टैंडेबल होता है। और it is also called universal product code, इसको यूपीसीबी कहते हैं, ठीक है जी, यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड। ये बोर्ड में ऐसे भी आया है कई बार, या एमसीक्यूज़ में थोड़ी थोड़ी सी जो है ना वो कहानी घुमा दी जाती है जी, what is UPC, universal product code क्या है, तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, बारकोड रीडर को ही यूपीसीबी कहते हैं। और ये आपके सामने डायग्राम, ये बारकोड रीडर है, ये स्ट्रिप लाइंस हैं, इसके ज़रिए से ये इन्फॉर्मेशन रीड होती है, ये इसकी रेड लाइन होती है, रेड लाइट होती है, ये जो रेड लाइट है ये ब्लिंक करती है, पता चलता है कि इन्फॉर्मेशन रीड होगी। और समटाइम ये एक बीप भी देता है जिससे आपको आइडिया होता है कि आपने इन्फॉर्मेशन कैप्चर होगी, और वो इन्फॉर्मेशन जो होती है वो आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे नज़र आ जाती है। इसी तरह जी हमारे पास जो दूसरा है वो आ गया M I C R, which is called magnetic ink character recognitions. तो आप बताएंगे जी सबसे पहले एम आई सी आर के एब्रीवेशन, देन आप कहेंगे this receive the analog patterns, convert it into digital and send it to the computer for further processing. तो ये आपकी डेफिनेशन पूरी होगी। लॉजिकली देखा जाए तो आपके टू मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, लेकिन अगर आप इसको टू और थ्री लाइंस में थोड़ी इसकी वर्किंग को भी एलेबोरेट कर देते हैं तो वो आपके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है, वो इमेज अच्छा जाएगा आपका। और अगर एग्जामिनर या जो पेपर चेकर हैं वो अगर आपका मार्क्स डिडक्ट करने की कोशिश भी करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपने ऑलरेडी मैक्सिमम उसके अंदर लिख दिया हुआ है। अच्छा जी, ये क्या करते हैं जी, M I C R code जो होते हैं ये भी करेक्टर कोड्स होते हैं। जैसे आप लोगों को डिफरेंट किस्म के कोड्स इसके ऊपर नज़र आ रहे हैं, ये वाले कोड ये ये ह्यूमन रीडेबल नहीं है, हमें मुझे इनको पढ़ के कोई समझ नहीं आ रही कि ये कोड्स क्या लिखें, लेकिन अगर आप इसको M I C R device के थ्रू पढ़ने की कोशिश करेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन वो ऑटोमेटिकली रिसीव करेगा, इसको कैप्चर करेगा, कैप्चर करने के बाद इसको डिजिटल में कन्वर्ट करेगा, then send to the computer for further processing. ये मेनली यूज़ की जाती है जी बैंकिंग के अंदर, और वहाँ पे इसका जो मेजर वर्क है ये प्रोसेसिंग करती है क्लियरेंसेस ऑफ चेक, और उसके ऊपर क्योंकि ये स्पेसिफिक पर्टिकुलर इंक जो होती है चेक, अगर आपने चेक देखे हैं तो चेक के ऊपर जो चेक नंबर हैं या कुछ इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो स्पेसिफिक पर्टिकुलर इंक से लिखी होती है, ठीक है, वो ऑटोमेटिकली उस इंक को या उस उस कंटेंट्स को जो वो डिवाइस है वो ख़ुद से वो कैप्चर करके रिसीव करके उसको अंडरस्टैंड कर सकती है, इसीलिए इसका नाम मैग्नेटिक इंक करेक्टर्स है, ठीक है। रिकॉग्निशंस का मतलब आप, आपको ऑलरेडी इसका मतलब आपको पता है कि ऐसी डिवाइस जो टू पैटर्न्स को आपस में मैच करे और समझ सके कि ये मेरा पैटर्न है या नहीं है, ठीक है। ये वहाँ पे जैसे फेस रिकॉग्निशंस, जैसे वॉइस रिकॉग्निशंस, इस तरह ये करेक्टर रिकॉग्निशंस, ठीक है। ये तो ये, ये वर्ड नॉर्मली हर तरह की इस तरह की टर्म्स के अंदर यूज़ होता है। होप सो आपको एम आई सी आर क्लियर हुआ है जी। अगली जो हमारे पास सोर्स डाटा एंट्री डिवाइस है वो है O M R, which is called optical mark recognition, which is in other word also called optical mark readings. ये क्या की जाती है जी? ये जनाब आप लोगों को पता है, आपकी जो बबल शीट्स हैं, आप लोग एग्ज़ाम दे के आए हैं अभी, मैट्रिक के एग्ज़ाम्स आपके हुए हैं, या आगे आप फर्स्ट ईयर में जब आप जाएंगे तो ये बबल शीट है, ये बिल्कुल एक बबल शीट है, इसके ऊपर डिफरेंट बबल्स हैं इस शीट के ऊपर। तो ये जो बबल्स आपने फिल किए होते हैं, अब कंप्यूटर जो है उसको ऑलरेडी बताया होता है जनाब ये जो एम सी क्यूज़ नंबर वन है ना उसका बीटा आंसर करेक्ट है, और उसके बाद जो दूसरा एम सी क्यूज़ है, let's suppose M C Qs number two जी, उसकी चार ऑप्शन है, तो उसमें जो चार्ली ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब आपने इसलिए आपको कहा जाता है जी जो इंक है वो इससे बाहर ना हो, आप एक्स्ट्रा कहीं कोई डॉट ना लगाएं, कोई एक्स्ट्रा इंक शीट पे ना लगाएं। क्यों? क्योंकि वो स्पेसिफिक पर्टिकुलर पैटर्न मशीन में ऑलरेडी सेव है, और ये जो आपकी जो शीट है ये मशीन को दी जाती है, मशीन आपके उस पैटर्न्स को और जो उसको प्री डिफाइंड पैटर्न है, जो उसको करेक्ट आंसर शीट्स दी होती है, उन दोनों को मैच करता है। और जहाँ जहाँ पे आपकी जो करेक्ट आंसर्स होते हैं उसके साथ उस शीट के करेक्ट आंसर के साथ मैच होते हैं तो आपको मार्क्स जो होते हैं वो अवार्ड कर दिए जाते हैं। अदरवाइज़ आपने कहीं एक्स्ट्रा कोई इंक या कोई डबल बबल फिल किया हुआ है या कहीं और कोई डॉट लगाया हुआ है, कोई स्मार्ट ट्रिक आपने लगाई है कंफ्यूज करने के लिए, तो वो मशीन ऑटोमेटिकली उसको माइनस करती है, सब्ट्रैक्ट करती है, मशीन उसके मार्क्स आपको अवार्ड नहीं करती। तो ये आप लोगों के पास ये भी जो आपके डाटा है या जो फॉर्म्स हैं उसकी रीडिंग के लिए आपकी इंफॉर्मेशन नॉर्मली हमारे यहाँ इसको पेपर चेकिंग में यूज़ किया जाता है। इसी तरह स्मार्टली, स्पीडली, प्रिसाइजली आपके पेपर चेक होते हैं और आपके जो अवार्ड जैसे सैट वगैरह है, गैट है और इस तरह की जी आर ई वगैरह जो टेस्ट हैं जो कि बैचलर, मास्टर लेवल और पी एच डी लेवल पे जाके जो टेस्ट, मैं उनमें से कुछ टेस्ट पास करके आया हूँ, तो वो पूरी शीट्स आपकी बबल्स फिल होते हैं। फिल होने के बाद वो आपको विद इन टू और three days thousands of thousand students का जो रिज़ल्ट होता है वो आपके सामने आ जाता है। तो उसमें कोई पेपर चेकिंग के लिए बहुत ज़्यादा टाइम और रिज़ल्ट कंपाइलिंग के लिए बहुत ज़्यादा टाइम रिक्वायर्ड नहीं होता, क्योंकि ये मशीन जो हैं, टेक्नोलॉजी आपको पता है रेवोल्यूशनरी है, वो हमेशा आपकी जॉब को स्मार्ट करती है, ईजी करती है। तो ओ एम आर इसी काम के लिए इस्तेमाल होता है जी। उसके बाद आप लोगों के पास आ गया O C R, optical character recognitions. आपने किसी पेज पे कोई डाटा टाइप किया, आपने कोई हैंड राइटिंग की, कोई आपने साइन किए हुए हैं, अक्सर आप लोग बड़े बड़े कोई चेक या बोर्ड या साइन देखते हैं तो उसके ऊपर किसी बंदे के साइन हुए होते हैं, तो वो साइन कैसे ट्रांसफ़र होते हैं? वो साइन किसी सादे से छोटी सी एक एक स्ट्रिप एक पेज पे होते हैं और उसके बाद उनको एज इट इज़ कैप्चर कर लिया जाता है और कैप्चर करने के बाद कन्वर्ट करके इन डिजिटल पैटर्न स्टैंड्स कंप्यूटर, और कंप्यूटर जो होता है उसको फर्दर प्रोसेस करता है। किसी पे कोई आपने प्रिंट करना है या कहीं पे लेके जाना है तो वो इन्फॉर्मेशन वहाँ पे उधर कन्वर्ट कर दी जाती है। तो इसका काम जी ओ सी आर का ये भी electronic and mechanical conversions of image या टाइप्ड या हैंड रिटर्न्स और प्रिंटेड टेक्स्ट जो होता है या इंफॉर्मेशन या नंबर कुछ भी जो भी आप लोगों ने, आपने यहाँ पे कोई साइन की है, लेट्स सपोज कोई भी साइन यहाँ पे है तो ये साइन आपको चाहिए कि आपने ये साइन आगे भेजने, तो ये साइन आप यहाँ से कैप्चर करें और कैप्चर करने के बाद आप इसको किसी भी पेज के ऊपर कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो इस काम के लिए आप इसको यूज़ करते हैं, ठीक है जी। और ये आपके पास ओ सी आर आ गया। डेफिनेशन आप वही लिखेंगे, एब्रीवेशन, एब्रीवेशन के बाद आप उसका वही digital analogue conversions, analogue digital and then फिर आप उसका थोड़ा वर्किंग बता देंगे। तो ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। उसके बाद हमारे पास आ गया जी मैग्नेटिक स्ट्रिप कार्ड्स। ये जो आप लोगों के डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड्स, इनके ऊपर कुछ ये स्ट्रिप होती है बैक साइड पे, इसमें भी सारी इन्फॉर्मेशन होती है इस पॉइंट के ऊपर भी। और ये कुछ उसके ऊपर चिप लगी हुई है, चिप के अंदर भी इंफॉर्मेशन है। ये कोई आ, आ, जो है वो एट एम बी या सिक्सटीन एम बी या थर्टी एम बी तक जो होती है वो डाटा होल्ड कर सकती है। इसमें जो यूज़र का नाम है वो होता है। जैसे आप ए टी एम के अंदर कार्ड इंसर्ट करते हैं तो फ़ौरन ए टी एम के ऊपर आपका नाम आ जाता है जी, वेलकम टू, जो भी आपका नाम है वो नाम उसके ऊपर शो। तो अब वो मशीन को वो इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है? वो बेसिकली इसी कार्ड में, या जैसे आपकी सिम कार्ड है तो सिम कार्ड भी जैसे 300 कॉन्टैक्ट सेव कर सकती है लेट्स सपोज आपकी सिम कार्ड, तो और कुछ मैसेजेस सेव कर सकती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इसी चिप में सेव होती है। और इसका, इस चिप का एक छोटा सा अपना प्रोसेसर है, छोटी सी इसके अंदर मेमोरी है जो सारा ये डाटा होल्ड कर रही होती है। Magnetic strip card is a type of card capable of storing data, ठीक है जी, वही बात आ गई, storing data and modifying the magnetism by tiny iron based magnetic particular particles bands of magnetic materials on the card, ठीक है। तो आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो मैग्नेटिक पार्टिकल्स जो हैं उसको होल्ड करते हैं, अपने पास स्टोर करते हैं। जैसे वो आपकी हार्ड ड्राइव्स जो है वो मैग्नेटिकली डाटा या इलेक्ट्रॉनिकली डाटा जो है या इलेक्ट्रिकली डाटा जो है उसको होल्ड करती है, कुछ ऑप्टिकली डाटा होल्ड करती है, ये तो ये मैग्नेटिकली डाटा होल्ड करते हैं, ठीक है। और आपने ये इन्फॉर्मेशन जो है इस कार्ड को आपको स्वैप करना है, आपको शॉपिंग करते हैं तो आप कार्ड ऐसे मशीन पे स्वैप करते हैं तो इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली वो मशीन इसको रीड कर सकती है जी, रीड कर लेती है, जैसे आपके डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये सारी चीज़ें। उसके बाद आप लोगों के पास आ गया जी स्मार्ट कार्ड्स। तो स्मार्ट कार्ड्स जो हैं ये ऑफिशियल बैज या कार्ड्स होते हैं जो कि एम्प्लॉयज़ के भी होते हैं। या मैं इसकी एक और एग्जांपल देता हूँ, वो थोड़ी पिछले वाले के साथ आपको कंफ्यूज ना कर दे। जैसे आपके एन आई सी हैं, एन आई सी जो है नेशनल आइडेंटिटी कार्ड, तो जो नेशनल आइडेंटिटी कार्ड है उसके ऊपर भी छोटी सी चिप आ रही है। तो वो ये पर्सनल आइडेंटिफिकेशन, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है, जैसे let's suppose America के अंदर सोशल सिक्योरिटी का एक कार्ड होता है, उसके ऊपर सारी की सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है। तो आप, आप जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो उस चिप में है, उस कार्ड में। आपको जस्ट वो कार्ड, अगर आपको कोई अथॉरिटी, कोई इंस्टीट्यूशन आपकी इन्फॉर्मेशन, तो उसको आपके वो कार्ड पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो जस्ट उस कार्ड को पकड़ेंगे, मशीन में स्वैप करेंगे, आपकी सारी इन्फॉर्मेशन मशीन में आपके सामने आ जाएगी। तो इसके अंदर भी एक छोटा सा सर्किट चिप होती है जी, और इसके पास भी छोटी सी मेमोरी, लेकिन इसमें दो डिफरेंट किस्म के हैं। कुछ में अगर आप गौर करें तो ये वाला पैटर्न भी है और कुछ के अंदर ये वंस अगेन वही क्यू आर कोड्स जो होते हैं ये भी होते हैं, लेकिन इन दोनों के अंदर इंफॉर्मेशन वंस अगेन वही होती है। आपकी पर्सनल आइडेंटिफिकेशंस के लिए, आपकी जो बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन है उसको रीड करने के लिए, स्टोर करने के लिए और आपको आइडेंटिफाई करने के लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूज़ की जाती है। और उसके बाद आगे जी फैक्स मशीन्स। फैक्स मशीन जो हैं ये फैक्सिमाइल ट्रांसमिशंस हैं, और ये क्या करती हैं, ये ओल्ड टेक्नोलॉजी थी डाटा ट्रांसफॉर्मेशंस की, डाटा को किसी पर्टिकुलर पर्टिकुलर स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स को एक जगह से दूसरी जगह सेंड और रिसीव करने के लिए यूज़ किया जाता था। ये मेरे पास एक फैक्स मशीन है। फ़र्ज़ करें आपने लाहौर बैठे हैं तो आप किसी और सिटी के अंदर, फ़र्ज़ कराची में आपने किसी को आ, कोई page as it is page भेजना है, तो अब तो हम स्कैन करके अटैच करके मेल कर देते हैं, लेकिन जब ये सिस्टम नहीं था तो फैक्स मशीन यूज़ की। Fax machine look like little bit printers. इसमें यहाँ पे ये पेज लगे हुए हैं सारे, ये इसका डायलअप है। आपने जिनको भेजना, फ़र्ज़ करो हमने कराची में भेजना है किसी को, तो ज़ीरो टू वन जो भी उनका नंबर होगा वो पूरा नंबर हम यहाँ से डायल करेंगे। नंबर डायल करके जैसे ही हम इसका एंटर का बटन प्रेस करेंगे तो ये जो पेज है ये इनपुट हो जाएगा प्रिंटर की तरह, ठीक है। ये पेज पूरा मशीन के अंदर जाएगा और इधर से ये पेज आउट हो जाता है। अब इस पेज पे जितनी इन्फॉर्मेशन आपने लिखी हुई है वो सारी इन्फॉर्मेशन थ्रू लाइंस दूसरी फैक्स मशीन के पास पहुंच गई। दूसरी फैक्स मशीन वंस अगेन ऐसी ही है, उसमें खाली पेज लगे होंगे यहाँ पे। वो जैसे ही फैक्स मशीन पहुंची तो ये मशीन बीप करेगी, जैसे बेल होती है फ़ोन की, बिल्कुल बेल होगी। जो भी यूज़र इसका होगा वो इसका एंटर बटन प्रेस करेगा तो ये खाली पेज इसके अंदर जाएगा और जो टेक्स्ट यहाँ पे था वो टेक्स्ट उसी पेज के ऊपर प्रिंट हो गई, ये पेज यहाँ से आउट हो जाएगा। ये फैक्स मशीन है। इसका काम वही है, जो स्कैन पेपर है उसको एज it is उसी फॉर्मेट्स में एक लोकेशन से दूसरी लोकेशंस के ऊपर सेंड करने के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं, इसीलिए इसका नाम फैक्सिमाइल ट्रांसमिशंस भी कहा जाता है, ठीक है। और इसकी बेटा टू टाइप्स हैं, एक सिंपल फैक्स मशीन्स हैं जो आपके सामने, और एक फैक्स मॉडम्स होती हैं जो कंप्यूटर के साथ भी आप अटैच कर के अपनी इन्फॉर्मेशन को सेंड और रिसीव कर सकते हैं। और उसके बाद हमारे पास इमेजिंग सिस्टम आ गया। इमेजिंग सिस्टम का काम ये है कि जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है, जो भी आपका इमेज या पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है, उस डाटा को कैप्चर करना and then send to the computer. इसके अंदर डिजिटल कैमरा, नॉर्मल कैमरा, ये सारी की सारी ये जो इमेजिंग लेंस हैं ये इन्फॉर्मेशन को ऐसे ही रीड करते हैं और रीड करके वंस अगेन वही पर्टिकुलर लाइन जो हमने ऑलरेडी शुरू में डिस्कस की थी कि वही कन्वर्जन्स एनालॉग से receiving and conversion into digital and then send for further processing. तो ये इसका काम भी वही है, इमेजिंग सिस्टम का भी, ये भी camera, imaging lens along with illumination sources, ठीक है, वो सारी। अब ये आपको बताया गया जी ये आपका कंप्यूटर सिस्टम है, तो आप डिफरेंट किस्म के सोर्स से डाटा ले रहे हैं और वो सारा का सारा डाटा कंप्यूटर में आ रहा है और आप उसको फर्दर अगर आगे कहीं भेजना है किसी प्रिंटर्स के थ्रू या आगे आपने उसको डाटा को सेव करना है या वीडियो रिकॉर्डर है, जैसे इधर भी कोई वीडियो रिकॉर्डर है, तो ये सारी चीज़ें आप डिफरेंट सोर्स से डाटा ले रहे हैं, उसको प्रोसेस करके आगे भेजने हैं। इसी, इसी से मिलती जुलती इसी काम को आप कह सकते हैं, इसी प्रोसेसिंग को हम कहते हैं जी, अ, अ, रेस्टर ग्राफिक्स। ये क्या होती है, जो आपके इमेज के, फ़र्ज़ करो ये आपका पूरा इमेज है एक, तो इसका कोई पर्टिकुलर जो इसके डॉट्स हैं इस इमेज के, अ, या इसके जो पिक्सल्स हैं उसको आप, अ, बड़ा करके जूम करके उसी पैटर्न के आगे और इमेज बना सकते हैं। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये जो आपकी ग्राफिक्स है उस ग्राफिक्स से मिलते जुलते और भी ग्राफिक्स आप उसी को अज्यूम करके क्रिएट कर सकते हैं। नॉर्मली ये फोरेंसिक्स के अंदर यूज़ होता है, जहाँ पे किसी का चेहरा क्लियर नहीं आ रहा तो वो, अ, जो भी स्केच आ रहा होता है उसी स्केच को कैप्चर किया जाता है और फिर उसी से मिलते जुलते स्केच ड्रॉ किए जाते हैं ताकि उसकी, उसके जो पिक्चर नज़र नहीं आ रही वो आपको नज़र आ जाए। In computer graphics, a raster graphic or bitmap image is a dot matrix data structure that represent a generally, uh, rectangular grid of pixels, points of color. जैसे अगर मैंने इसका ये वाला पूरा पॉइंट उसको हम जूम करें तो ये आपको पूरा पैटर्न नज़र आ रहा है, ठीक है। ये बेसिकली ये वाला एरिया है सारा का सारा, इसी को हम रेस्टर ग्राफिक्स कहते हैं। होप सो आपको source data entry devices clear हुई होंगी। और अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है इसके अंदर, कोई क्वेश्चन आपको समझ नहीं आया, कोई वर्डिंग आपको समझ नहीं आई, तो बिल्कुल आप, अ, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर आप मेरे से डिस्कस कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह उसको, अ, फर्दर फिर नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर देखेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।